Hello Friends, Welcome to my YouTube Channel आज हम शुरू करेंगे Chapter 9 Areas of Parallelograms and Triangles ये वीडियो इस Chapter का Introduction वीडियो है और इस वीडियो में मैं जितनी भी बातें आपको बताऊंगा वो सारी आपको ध्यान में रखनी है ताकि आपके जो Questions हैं वो आपको ठीक से समझ में आए चले सबसे पहले जो टॉपिक है Figures on the same base and between same parallel lines इस बात को आपको समझना है कि ऐसी figures जो किसी same base पर बनी हुई है और same parallel lines के बीच में बनी हुई है For example, मैं यहाँ पे दो parallel lines बनाता हूँ ऐसे अब यहाँ पे कोई मैं figure बना देता हूँ ये AB और ये C ABC मैंने एक triangle बना दिया अब A अब यहाँ पे मैं कुछ और बना देता हूँ For example, AB, P और Q मैंने एक trapezium बना दिया जो कि AB base के उपर है अब AB base के उपर AB, P, Q, trapezium भी है और AB base के उपर ABC भी है तो ऐसी जो figures होती है न जो same base के उपर होती है और same parallel lines के बीच में होती है तो इन्हें हम बोलते है figures lie on the same base and between same parallel lines इसी से related जो है आपकी theorems भी है चलाए topic number 2 देखिए Parallelograms on the same base and between the same parallels are equal in area यहाँ से आपकी main चीज़ शुरू होगी जो आपको समझना जरूरी है question कहता है कि ऐसे दो parallelograms दो यह तीन कितने भी हो on the same base and between the same parallels are equal in area कोई parallelograms जिनका base same हो और वो same parallel lines के बीच में लाई करते हो वो area में बराबर होते है for example मैंने यहाँ पे दो parallel lines बना ली है और एक parallelogram मैं ऐसे बना रहा हूँ यह a b मैंने base माल लिया a b c d एक parallelogram बना दिया इसी तरह से मैं a b base के उपर a b p q एक parallelogram बना देता हूँ अब यह दोनों के दोनों जो parallelogram है ना यह same base के उपर है और same base कौन सा है a b और same parallel lines के बीच में भी है l और m parallel lines है ना तो इनके बीच में भी है तो इनका जो area है ना वो बराबर होगा मतलब area of a b c d is equal to area of a b p q अब यह क्यों होगा यह भी आप समझ लीजिए देखिए parallelogram का जो area होता वो होता base into height तो इसका भी area base into height होगा अब a b c d वाले का base क्या है a b है और a b p q वाले का base क्या है वो भी a b है अब आते हैं इनकी height पर इन दोनों की जो height है ना वो same होगी height क्या होती है यहाँ पर यह दोनो parallel lines है ना तो parallel line के बीच का जो बिल्कुल vertical जो length होती है वो ही तो height होती है तो इन दोनों जो parallelogram से इन दोनों की जो height हो same है अगर इसकी मैं height देखूंगा तो जो 90 degree पर पड़ेगी वो वो ही तो length होगी जो इन parallel lines के बीच का gap है तो इनकी जो height है ना वो same होती है बेस तो same होई गया और height भी दोनों की same है यह reason है इनका area same होने का चले इसके बाद number 3 चीज़ देखते है जो बहुत जरूरी है third point है two triangles on the same base और equal bases and between the same parallels are equal in area इसे भी समझते हैं दो parallel line बनाई मैंने two triangles on the same base यह एक AB base बनाया और इसी AB base के उपर और same parallel lines के बीच में मैंने ABC एक triangle बना दिया और इसी AB base के उपर मैंने एक और triangle बना दिया ABD base same है दोनों का और यह दोनों की दोनों जो triangles हैं यह same parallel lines के बीच में है तो इनका जो area है ना वो भी बराबर होगा और यहाँ पर एक बात और भी लिखियो है और equal bases अगर यह same base ना हो ना equal base हो तो भी for example जो AB है यह मेरा 3 cm है मैं यहाँ पर एक और base ले ले लेता हूँ 3 cm का PQ ले लेता हूँ और यहाँ पर कोई triangle बना दियता हूँ तो base की जो length वो तो same है ना अब हम same base बोले यह same length वाला base बोले बात तो एक ही है तो इनका जो area वो भी बराबर होगा उसका reason क्या है उसका reason भी देख लीजिए देखिए यहाँ पर area of ABC बराबर होगा area of ABD ट्राइंगल का area क्या होता है half base into height तो इसका भी half base into height अब हाफ हाफ तो है दोनों तरफ और base इसका base भी AB है और इसका base भी AB है और रही height की बाद तो height आप समझी गए कि parallel lines के बीच का जो बिलकुल gap होता है एकदम perpendicular gap वो ही height होती है तो इनकी जो height है वो अपने आप में same है क्योंकि यह दोनों के दोनों triangles जो है ना यह same parallel lines के बीच में like कर रहे है तो इसलिए इनकी height same है तो इनका area भी same होगा मोटी सी बात यह समझनी है कि जो triangle same base पे और same parallel lines के बीच में like करते है उनका area बराबर होता है चलिए इसके बाद जो four topic है उससे समझते है two triangles having the same base दो triangle जिनका same base है यह equal base बोले and equal areas lie between the same parallels तो यह इसका just उल्टा है जो भी अभी हमने उपर पढ़ा है theorem 9.2 यह उसका उल्टा है कहता है कि दो triangle जिनका base same है जिनका base same है और उनका area equal है तो parallel lines के बीच में जो होगी वो parallel lines same होगी तो यह उसका just उल्टा है कोई नहीं चीज़ नहीं है चले इसके बाद जो fifth चीज़ है fifth point जो है वो बुक में तो आपकी नहीं लिखा है लेकिन यह आपका सबसे ज़्यादा important है लेकिन यह आपका सबसे ज़्यादा important है लेकिन ट्राइंगल and a parallelogram lie on the same base and between the same parallels then area of triangle is equal to half of area of parallelogram इस बात को आप थोड़ा ध्यान से देखें यही सबसे ज़्यादा आपका use होगा इस chapter के अंदर कहता है कि किसी same base के उपर अगर कोई parallelogram lie करता है same base और same parallel lines LORM parallel line बनाई मैंने AB base बना दिया अब AB base के उपर एक parallelogram ABCD है और इसी AB base के उपर एक triangle है ABP तो जो triangle का area है न वो parallelogram के area का half होगा यह है इसका मतलब अब half क्यों होगा यह भी बता देता हूँ देखे area of ABC जो है ABP triangle ABP है यह half होगा area of parallelogram ABCD के क्यों होगा क्योंकि parallelogram का जो area होता वो होता है base into height और triangle का जो होता है वो half base into height अब half और half तो दोनो तरफ सरी हाफ half base into height होता है और यह base into height होता है अब इसका जो half है वो इसलिए है क्योंकि जब आप parallelogram को दो जगे से काटते हैं न ऐसे बिल्कुल diagonal to diagonal करते हैं तो दो equal triangle बनते हैं अब इनका जो height है parallelogram की height तो सेम ही है तो parallelogram दो triangle से मिलके बनता है तो जो parallelogram और जो triangle जैसे कि यहाँ पे मैंने ये base माल लिया ये जो AB है ये मैंने base माल लिया तो इस AB के उपर ही तो ये parallelogram बना हुआ है और इस AB के उपर ही ये ABP ये triangle बना हुआ है तो इसको आधा किया तो जो triangle का area है वो parallelogram का half है अब यहाँ पे जो height दोनों की वो सेम इसलिए है क्योंकि parallel lines के बीच में है तो height से मतलब है ये मत देखिया आप ये जो half वाला concept है वो यहाँ से देखिए कि parallelogram के अंदर दो equal triangles होते हैं और मैंने अगर इसको base मान लिया तो ये तो triangle हो गया और ये पूरा parallelogram हो गया अब height इनकी सेम इसलिए होगी क्योंकि ये दोनों के दोनों parallel lines के बीच में like कर रहे हैं वो ही height होती है तो इसका इतना simple सा reason है तो ये जो video है इसमें जितने भी मैंने आपको इपाच points बताई है ये आपकी आने वाली exercises में use होने वाले है तो I hope आपको इस सारे के सारे अच्छे से समझ में आयोंगी फिस studio बस इतना ही next questions के लिए फिर next video में मिलते हैं तब तक के लिए good bye